आज के लिए आज के लिए आज की हमारे वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से एक data scientist बन सकते हैं और क्या क्या requirement है आपको कि एक बहुत जनली इस तरफ के दियर के अपने अपने आपको ले जा सकते हैं इसकल आपको पता ही होगा कि IT इंडेस्ट्री में सबसे जादर डिमांड है data scientist की इसके लिए मैंने अपने दोस्ते बात की है आगे आप देखेंगे जो मेरी conversation है उसे देखेंगे किस तरह से हमने एक data scientist बने और मंटी देशनल कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो आप वीडियों बने रहे हैं और हमारे चनल को अभी तक आपने subscribe नहीं गिया है तो please subscribe कर लीजिए इसी तरह से हम अच्छे वीडियो और education related वीडियो आपके दिए लाते रहते हैं तो दोस्तों वीडियों पे साथ बने रहे हैं तरी एट पो हाँ हम यह बोल रहते हैं इस फील्ड में मतलब IT सेक्टर में present time पे सबसे ज़्यदा डिमाइंड है data scientist की तो data scientist के लिए सबसे पहले आपको कुछ programming language learn करने पड़ेगी जिसमें python है सबसे पहले most important python अगर python का आपका पास अच्छा हैंड है तेन उसके बाद आप data science का python का course कर सकते हैं किसी भी online जैसे simply learn है Udemy हैं बहुत सारे आसी available है YouTube पे भी और institute online provide करवा रहे हैं यह सारी चीजें तो आप उनसे सीख सकते हैं second चीज इसमें data science में सिफ data science का mean यह है कि इसमें data analytics भी है data engineering भी है data mining भी है यह अलग-अलग पार्ट है जैसे data engineering हो गया data mining हो गया data cleaning हो गया यह तीन अलग-अलग पार्ट है किसी भी company में वाग कर सकता है इसके लिए सबसे पहले आपको python आनी चाहिए तर आपके पास data से आपको start करना है data cleaning data mining data engineering database and then data science data science में फिर most important role होता है machine learning का machine learning के साथ साथ अब present time पे IT industry भी अप्ग्रेड हो गई है तो deep learning का use हो रहा है जिसमें एक तरीके से machine ये use कर रहे है human brain को कि किसी भी चीज को complexity को data की समझने के लिए जैसे human सोचता है वैसे machine भी सोच रही है इस तरह किसे program बनाए जाते है python में programming करके तो उसके लिए deep learning तो ये सारी main skills है और इसमें opportunity बहुत हैं अगर आप को कुछ और इसमें implementation करना है तो अगर सिफ python आपने सीखिए तो एक छोटा सा tool होता है tableau उसमें data visualization का main है कि जो भी companies के business data है उनको आपको visualize करना है और एक report generate होती है वो आपके business impact करेगी कि और किसी भी company के उसमें आपको वो सारी उस data का visualization आपको शो करना पड़ेगा तो ये छोटा सा tool है तो python एक basic level पर python for data science first second अगर data science के मतलब complete as a data scientist या data engineer या data mining पर आपको आना है तो इसके अलग-अलग course है ये बहुत simple है ये भी हो सकता है और अगर ये आपको फूरा complete as a data scientist सही है तो ये जितनी भी overall चीज़े हैं आपको सब कवर करनी पड़ेंगी और जैसे भी मैंने बात करी Tableau की तो अगर आपको नॉर्मल python है देन आप Tableau सिख लिए तो पावर भी आई Microsoft पावर भी आई ये visualization tool है तो present time पे और इसकी जो demand है market में बहुत जादा है क्योंकि data scientist available अपने इंडिया में बहुत ही कम है क्योंकि इनके concepts नॉर्मल समझ में नहीं आ रहे हैं लोगों को तो most demanding है present time पे और upcoming years में data scientist की बहुत value है second इसी पर depend करता है Tableau अगयरा यह tools है Apex tool Tableau tool और Power BI इसकी भी एक अलग approach है same पर मतल्ल industry में भी इनकी same value है same demand है हाँ salary की बात करें तो as a data scientist इनकी salary थोड़ी सी कम है बट अगर एक साल का experience के बाद यह data scientist चे भी ऊपर चले जाते हैं इस दो घंटे के टूल है इनको अगर सीख लिया तो और इसके लाभा अगर इसी चीज में कुछ और करना है तो इस ताइम पर present time पर फिर से most demanding आ गया है web stack development का तो web stack development का भी सारे courses online available हैं उनको भी किया जा सकता है तो यह same salary की साब से देखें तो यह same as a data engineer की उपर ही depend काता है मतब आप असमें अंडर लेंगे यह दोनों और present time पर यह तीनों चीज most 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 depending है बहुत जादा demand हो रही है इनकी IT industry में इतना ही है बस यह normal इतना ही है तो main चीज है python for data science एक python की आपको overview knowledge होनी चाहिए फिर data cleaning एक separate field है data mining separate field है data visualization separate field है SKU per machine learning model बनना then SKU per neural networks deep learning apply करना then इसमें टेंसर फ्लो का करना यह एक अल यह जो 5-6 चीज़े बता है यह सब अलग-अलग field है इसमें अलग-अलग बंदे hire किया जाते हैं लेकिन अगर किसी बंदे के पास यह सारी चीज़े capability है तो वह as a data scientist एक अच्छे package में किसी भी IT industry में कर सकता है बट यहां पर depend करता है knowledge का आपके पास इसके लिए sufficient knowledge होनी चाहिए और आपके concept clear होनी चाहिए क्योंकि इसमें programming बहुत easy है Python से बट इसमें जो conceptual जो चीज़े हैं वह बहुत tough पढ़ रही है present time पे तो इसलिए यह most demanding है और अभी भी है और आने वाले कई सालों तक रहेगा और सारी चीज़े digitalize हो रही है तो उसमें भी बहुत important है अब हम data science से हट के अगर हम conversational AI की बात करें artificial intelligence की तो present time पे आप भी देख रहोंगे जैसे बहुत सारी website से या application से तो उसमें chatbot बनाया जा रहा है automatic response के लिए तो एक यह भी बहुत call.ai एक यह platform है जिससे आप chatbot development बनाना सीख सकते हैं तो एक यह भी टूल है आप यह platform है इस पे आपको पूरा सिखाया जाता है पूरी training दी जाते है यह free of cost available है तो chatbot बनाना है तो यह सीख लिया तो इसके भी थूरू यह आपके skills में आ जाएगा और आप किसी भी IT industry में एक start-up ले सकते हैं तो present time पर बस अभी present time पर most demanding चीज़े यहीं और IT industry में present time पर सारी चीज़े हर जागे पर चाहिए वो TTSO, Wipro, Infosys, कोई भी company हो present time पर यही सारी चीज़े चल रही है बाकी और शोटी-शोटी चीज़े है जैसे java script हो गया C++ ही हो गई, software testing हो गई तो बट इनकी उतनी आज के date में उनकी इतनी value नहीं है, हाँ package अच्छा मिलता है, jobs secure है अच्छी है लेकिन वो value नहीं है वो काम में वो मजा नहीं है क्योंकि यह सब outdated हो रहे हैं दीरे-दीरे as a backend support कर रहे है इसकी पढ़ाई के लिए सबसे best है online YouTube best platform है पढ़ने के लिए सारी चीज़े YouTube में free of cost available है as a beginner level intermediate level करने के लिए Udmi है simply learn है बहुत सारी ऐसी web हैं जिन पर आप enroll करके register करके आपको आपको वो सिखाएंगे सारी चीज़े आपकी proper classes होंगी और आपको certificate भी मिलेगा देन वह सीवी में भी mention करने के लिए बहुत अच्छा है में जरूरी है हाँ certificate जरूरी है आपको बस एंडिस्ट्री की knowledge होनी चाहिए कि इंडिस्ट्री में क्या है क्या चीज़े नहीं है विजनेस नॉलेज़ नॉर्मल ही हम आपको बता रहे हैं कि बिजनेस नॉलेज़ होनी चाहिए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है लेकिन जब आप जब करना शुरू करोगे तो वह स्टार्टिंग में ही जब एक ओवर्विव देंगे इंट्रोड़क्शन देंगे तो सारी आपकी से बता देते हैं कि क्या कैसे करना है कैसे करना है और अगर ब्रस्ट परती जो भी प्लिटफॉर्म हो तो ऐव अगरे वालरी समेस्ट तो आइविल प्रॉफ़ाइड यो मेरे पास सब्सक्राइब कर देंगे उसमें कुछ कुर्स आलरी एविलेबिल हैं जो भी हमने बताया पाइफन के फाइटा साइंस पाइफन के लिए मशीन लेर्निंग के लिए तो वह उसमें से भी देख के कर सकते हैं कर लेते हैं या जब वह उसको देखेंगे न उसको उपन करेंगे न तो उनके मांड में आटोमेर्टिक कुष्यन आएंगे जब वह अगर पूछेंगे न तब और उसको एक्स्पें कर सकते हैं अच्छे से त्लिस्ट समझ में आना चाहिए क्योंकि इसमें सबसे बड़ी बात कर दोन नहीं हो पा रहे हैं लोगों के बंदों के जो कर रहा है एकक्सई जो भी पढ़ाई कर रहे हैं सबसे पहले पाइफन है पाइफन प्रोग्रामिंग लांग्वेज ये इसको सीखना पड़ेगा पाइफन के बाद फीब सारी चीज़े आती है वाur Anda करना है bu informat 가장 rap par eighth यूज भी बहुए यूज रही है तो का सब्ससे अच्री चीजे की हर जगे पर मतलब जितने भी हमारे यह चीजे हैं नितने भी हमारे सक्टर घर अगर हम बोलें कि हैं जानता है ठीकें है में बात आती है इसका यूस कहां कहां पर हो रहा है या हम इसको कहां पर कर सकते हैं यह हमारे लिए कैसे benefit है इसका benefit हमारे लिए कैसे है तो ऐसे मतब बैंक में देख लिए bank के जितने software है, Sensex के जितने software है, mining के जितने software है, यह सब python पे based ही है, जितनी भी चीजे हैं, यह सब python और इसी पे ही बनाया जा रहा है, सारे program कुछ भी बन रहा है, और present time पे mostly जो use हो रहा है, वो कहां use हो रहा है, google use कर रहा है, YouTube हो गया, BitTorrent हो गया, Pixar हो गया, Industrial Light Magic हो गया, JP Morgan हो गया, NASA प्रेजन टाइम पे सबस्यादा python यूज कर रहा है, iRobot यूज कर रहा है, NSA यूज कर रहा है, IronPort अब नम सुना होगा शायदर, IronPort इमेल सर्वर्स का, तो यहां इन सब जगों पे python का use हो रहा है, बट पेजन टाइम पे जो डेटा है सबसे most important thing है डेटा, तो पेजन टाइम पे इसके अलावा डेटा पे वर्क हो रहा है, तो डेटा के लिए आपको python for data science, अगर आप को और python सीख रहे हो, तो जो अभी हमने आपको नम बता है, आप इन में कर सकते हो, लेकिन अगर आपको एक IT industry में के start-up लेना है, data science के तुरू, as a data scientist या data mining engineer या data engineer, या data based system management में आपको काम करना है, तो आपको ये जो अलग-अलग हैं चीजें, इन में किसी एक चीज में आपको अपना skill अपनी मजबूत करनी पड़ेगी, अच्छी करनी पड़ेगी, तो ये चीजें हैं बस इसमें, और फिर जब इसमें आएंगे, तो इसमें पिर अंदर ही अंदर ही अंदर में, ये एक हमने उपर ही उपर नॉर्मल बताया है कि क्या-क्या चीजें हैं, इस नाम बताए हमने, इसके अंदर बहुत सारी चीज़े है, मतलब एक एक फील्ड अपने आप में बहुत बढ़ी है, और सबसे इजी है, किसी भी IT इंडिस्टी में जॉब लेने के लिए प्रेजन टाइम में आप टैबलू टूल सीख लो, आप पाइफन सीखो, थोड़ा सा एस्क्यूल सीखो कि डेटाबेस से हमको डेटा फिच करना है, किसी वीडियो मतलब किसी और सरवर पर डेटा रखा हुआ है, हमको डेटा अपने सिस्टम पर अपने सरवर पर यूज़ करना है, इसके लिए SQL क्योरी होती है, तो बहुत बेसिक है, भी आदे घंटे के लेक्चर में और आदे घंटे के वीडियो में वह सीख सकता है, इनसा जिसने सीखा है, जिसने काम किया है, पांच साल का experience है, एक नॉर्मल बात बतारें आपको, पांच साल का experience है उसके पास, टैबलू पे ही पांच साल का experience है, मतलब इस tool पे, तो वो yearly package उसका 40 प्लस है, 40 लक्स प्लस है, yearly package, after 5 years इतनी ज़्यादा demand है इस चीज़ की market में, तो overall इतना ही है, और कुछ आपको पुछना हो, तो बताइए, Hello, Hello, Am I audible, brother, Hello, Hello, Am I? Hello, Am I? Hello, Am I? Am I? Am I? Let me turn around, turn around for the round. Am I? Okay, bye.